नमस्कार साथियों, UPSC करंट अफेयर्स प्रोग्राम में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम दीपांश है और इस वक्त की अपडेट होयसल मंदिर वास्तुकला से जुड़ी है। कर्नाटका राज्य सरकार के पर्यटन विभाग और मांड्या जिला प्रशासन ने कम प्रसिद्ध होयसला स्मारकों में पर्यटकों की संख्या को बढ़ाने के उद्देश्य से स्मारकों का जीर्णोद्धार और जागरूकता अभियान शुरू किया। हालांकि कर्नाटका के मांड्या जिले में स्थित अधिकांश स्मारक राष्ट्रीय महत्व के स्मारक हैं। इन स्मारकों को भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा संरक्षित किया जाता है। गौरतलब हो कि मांड्या में एएसआई द्वारा संरक्षित राष्ट्रीय महत्व के लगभग 20 स्मारक हैं, फिर भी श्रीरंगपट्टनम को छोड़कर मांड्या में पर्यटन अविकसित रहा है। आपको बता दें कि होयसल मंदिर वास्तुकला 11वीं से 14वीं शताब्दी के बीच होयसल साम्राज्य के अंतर्गत विकसित हुई, जो मुख्यतः दक्षिणी कर्नाटका क्षेत्र में केंद्रित है। होयसल मंदिर वास्तुकला के तहत बनाए गए मंदिर हाइब्रिड या बेसर शैली में बनाए गए हैं। बेसर शैली में मंदिर वास्तुकला की द्रविड़ शैली और नागर शैली दोनों की विशेषताएं पाई जाती हैं। आपको ज्ञात होना चाहिए कि होयसल काल के दौरान निर्मित अधिकांश मंदिर तारे के आकार के मंच पर एक कुटा, द्विकुटा या त्रिकुटा पैटर्न में बने हैं। एक कुटा मंदिर पैटर्न में एक, द्विकुटा मंदिर पैटर्न में दोहरे और त्रिकुटा मंदिर पैटर्न में तीन गर्भगृह वाले मंदिर होते हैं। लेकिन मांड्या में स्थित स्मारकों में पंचकूट मंदिर भी मौजूद हैं, जिसमें पांच गर्भगृह होते हैं। गोविंदन हल्ली मंदिर होयसल शैली में बने पंचकूट मंदिर का एक उत्कृष्ट उदाहरण है। इसमें पांच गर्भगृह हैं, जिनमें पांच शिवलिंग स्थापित किए गए हैं। आपको ज्ञात होना चाहिए कि होयसल कल्याण के चालुक्यों के सामंत थे। इनकी राजधानी द्वार समुद्र थी। होयसल शासकों द्वारा शैव, वैष्णव और जैन धर्म को संरक्षण दिया गया। सला को होयसल राजवंश का संस्थापक माना जाता है और होयसल राजवंश के सबसे महान शासक विष्णुवर्धन थे।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.